नमस्कार, आपने हाथ से बातियाँ तो कई बनाई होगी, लेकिन आज हम एक विशेष तरीका देखेंगे जिससे कि झटपट हम दिए की बाती बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें रुई लेना है। तो आप जितने ठोस रुई लेंगे उतनी ही बाती अच्छी बनेगी। वैसे आप किसी भी रुई से इसे बना सकते हैं। बाती बनाने के लिए मैं यहाँ अगरबत्ती का उपयोग कर रही हूँ। तो हम अगरबत्ती से किस तरह से बत्ती बनाएंगे देखेंगे। तो सबसे पहले हमें इसका मसाला अलग कर लेना है और इसे कपड़े से इस डंडी को अच्छी तरह से पोंछ लेना है, जिससे कि डंडी पर चिपके ना और बाती को जब हम निकालते हैं तो उस टाइम हमें कोई कठिनाई ना हो। तो बाती बनाने के लिए हम कोई खुरदुरी सतह यानी कि रफ सरफेस वाली चीज़ लेंगे जिससे कि पकड़ अच्छी बनी रहे। आप पटिया ले सकते हैं या फिर चॉपिंग बोर्ड। तो मैं यहाँ आपको चॉपिंग बोर्ड पे बनाकर बताऊंगी। तो हमें जितनी बड़ी बाती चाहिए उतनी हमें रुई लेना है और इसे चॉपिंग बोर्ड के किनारे पे रखना है और रुई के किनारे पर ही हमें डंडी रखनी है ताकि निकालने में आसानी हो। और फिर जिस हाथ से हम डंडी पकड़ी उसे भी गोल गोल घुमाना है डंडी को, और दूसरे हाथ से उंगलियों की सहायता से और इसके बाद हथेली की सहायता से गोल घुमाते हुए हमें बाती बनानी है। तो इस तरह से अब इसे निकालने के लिए बाती को बीच में से पकड़ना है। अगर साइड से पकड़ेंगे तो बाती इकट्ठी हो जाएगी और अच्छी तरह से निकलेगी नहीं। तो बीच में से पकड़ कर और धीरे-धीरे डंडी को घुमाते हुए बाती को अलग कर ले। मैं आपको एक दो बाती और बनाकर दिखाती हूँ। तो इसी तरह से आप कम समय में काफ़ी सारी बातियाँ तैयार कर सकते हैं। तो आगे भी इसी तरह के मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।